आज का टॉपिक है management of antipsychotic side effect. So चलिए स्टार्ट करते हैं Kin the pharmacist channel. Hello guys, अभी हम स्टार्ट करेंगे Antipsychotic drugs के डिफरेंट डिफरेंट साइड इफ़ेक्ट्स है। तो सबसे पहली साइड इफ़ेक्ट कौन सी है जो सबसे ज़्यादा है वो सीडेशन और वेट गेन। ये दो साइड इफ़ेक्ट हमें कौन सी ड्रग में सबसे ज़्यादा दिखाई जाए, जैसे कि क्लोजापाइन, ओलानजापाइन एंड क्यूटियापाइन। हमें इसे याद कैसे करेंगे, जैसे कि सी ओ क्यू दोनों में राउंड शेप होता है। राउंड शेप मतलब कि हमारा स्टमक का राउंड कैसा राउंड होता है, हम जब भी ज़्यादा खाते हैं तब भी हमारा पेट कैसा राउंड हो जाता है। सो, ऐसे हम याद कर सकते हैं कि जैसे कि क्लोजापाइन, ओलानजापाइन, क्यूटापाइन। और लो पोटेंशियल वाली फर्स्ट जनरेशन Antipsychotic drugs ये भी हमें सीडेशन और वेट गेन सबसे ज़्यादा देती है, जैसे कि क्लोरप्रोमाजीन एंड मिथोट्राइमिप्राजीन। अब दूसरी साइड इफेक्ट है इंसोम्निया और लेस सीडेशन। ये हमें सबसे ज़्यादा एरिपाइप्राजोल और पेरिपरिडोन उनमें सबसे ज़्यादा देखी गई है। और लेस वेट गेन जिप्रासिडोन और लुरासिडोन। जब भी पेशेंट बहुत ज़्यादा ओबेसिटी, उसकी बॉडी मास मीन्स उसका वेट बहुत ज़्यादा है, तभी ये जिप्रासिडोन और लुरासिडोन एंटीसाइकोटिक देनी चाहिए, ना कि क्लोजापिन, ओलानजापाइन एंड क्यूटापिन। अब ये मेटाबॉलिक और अबनॉर्मेलिटीज जैसे कि ग्लूकोज का बढ़ जाना, डायबिटीज़ हो जाना, कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाना, एलडीएल और एचडीएल में चेंजेस आना, ये सब हम हमें सबसे ज़्यादा <clears throat> सी ओ क्यू मतलब कि क्लोजापाइन, ओलाजापाइन, क्यूटापाइन में सबसे ज़्यादा देखी है। क्यों? क्योंकि ये weight gain, obviously weight gain करता है तो हमारी बॉडी में मेटाबॉलिक सबसे ज़्यादा चेंजेस हो सकती है। सो मेटाबॉलिक अबनॉर्मेलिटीज सी ओ क्यू में सबसे ज़्यादा देखी गई है। अब extra pyramidal symptoms and hyperprolactin hyperprolactinemia जैसे कि प्रोलैक्टिन का बढ़ जाना, <clears throat> ये हमें सबसे ज़्यादा पैलिपरिडोन, रिस्परिडोन इनमें सबसे ज़्यादा है और सबसे कम है क्लोजापिन एंड क्विटापिन में। एक्स्ट्रा पिरामिडल साइड इफेक्ट क्या हो, मतलब कि dystonia, tardive dyskinesia, akathisia, parkinsonism and dyskinesia, ये सब एक्स्ट्रा पिरामिडल सिम्टम है। ये सबसे ज़्यादा हमें पेरिपरिडोन और रिस्परिडोन इनमें सबसे ज़्यादा ये साइड इफेक्ट देखे गए हैं। <clears throat> अब हाइपरप्रोलैक्टिनेमिया इसमें क्या है, ये सबसे ज़्यादा ये डोपामाइन एंटागोनिस्ट ड्रग्स है, एंटीसाइकोटिक। सो डोपामाइन एंटागोनिस्ट हमारा प्रोलैक्टिन लेवल बढ़ा देता है, प्रोलैक्टिन लेवल बढ़ जाता है तो इसकी वजह से एफएसएच और एलएच का लेवल घट जाता है। तो इससे वजह से क्या होता है कि वुमन में मेंस्ट्रुअल इरेगुलरिटी सबसे ज़्यादा होती है, क्योंकि एफएसएच और एलएच लेवल में चेंजेस आ जाता है। सो इसकी वजह से मैन में गायनेकोमास्टिया देखा गया है और गैलेक्ट वुमन में गैलेक्टोरिया देखा गया है।
क्योंकि डोपामाइन का लेवल जैसा ही घटता है प्रोलैक्टिन बढ़ता है, प्रोलैक्टिन बढ़ता है तो F S H and L H level घटता है। सो हाइपर प्रोलैक्टिनेमिया देखा गया है। कौन सी ड्रग में? रिस्परिडोन। हमें आगे भी देखा कि रिस्परिडोन में सबसे ज़्यादा हाइपर प्रोलैक्टिनेमिया देखा गया है। अब क्यूटी प्रोलोंगेशन, क्यूटी प्रोलोंगेशन हमारा एरिथमिया करता है, जैसे कि जिप्रासिडोन ड्रग, ये ड्रग में हमारा सुप्रावेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया मीन्स एनी रिदम में प्रॉब्लम जिप्रासिडोन में होता है। <clears throat> सो कोई भी कार्डियो वाले कार्डियोवास्कुलर डिसीज वाला पेशेंट है उसमें जिप्रासिडोन कभी भी नहीं देखने देनी चाहिए। अब ओलांजापाइन जब भी देते हैं तो कुछ कुछ पेशेंट में हमें रैशेस मीन्स एटोपिक डर्मेटाइटिस ये सब मोस्टली डर्मेटोलॉजिकल साइड इफेक्ट देखी गई ओलांजापाइन में। और कार्डियोवास्कुलर रिस्क जिप्रासिडोन और क्लोजापिन इन दोनों ड्रग में कार्डियोवास्कुलर रिस्क सबसे ज़्यादा होता है। सो, कोई भी patient high blood pressure, high blood pressure, congestive heart failure ये सब पेशेंट है तो कार्डियोवास्कुलर रिस्क वाली ये साइड इफेक्ट वाली ये क्लोजापाइन और जिप्रासिडोन ड्रग हमें नहीं देनी चाहिए। अब क्यूटियापाइन, क्यूटियापाइन में क्या हो, ट्राइग्लिसराइड है हाई, जब भी जो को जो भी पेशेंट जिप्रासी क्यूटियापाइन ले रहा है उनमें हमें ट्राइग्लिसराइड का लेवल ज़्यादा देखा गया, क्यों? क्योंकि ये वेट गेन करता है, वेट गेन करता है तो हमारी <clears throat> कोलेस्ट्रॉल लेवल उन सब में चेंजेस आता है। So thank you. If you like my video please like, subscribe and watch the Kin the pharmacist. और मेरा इंस्टाग्राम का भी चैनल है, you can also follow on that. So thank you for like my video.